नमस्कार दोस्तों, Tripura के अंदर bru सेटलमेंट को लेकर काफी हिंसक घटनाएँ देखने को मिल रही हैं, तो इन सबके बारे में तो वहां मैं आपको बताऊंगा ही, लेकिन सबसे पहले मैं आपको इसकी लोकेशन बता देता हूं एग्जैक्टली कहां पर हम किस चीज की बात कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें जाना होगा नॉर्थ ईस्ट में, और नॉर्थ ईस्ट में भी अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको मेनली सेवन स्टेट दिख रहे होंगे और इसके अलावा सिक्किम, ये पूरा नॉर्थ ईस्ट का रीजन होता है। तो यहां पर जो आसाम है दोस्तों, उसका याद रखिएगा कि बाकी के जो छह स्टेट्स हैं यहां पर आप देख पा रहे हो, सभी के साथ अपने बॉर्डर शेयर करता है। और यहां पर आप देखोगे ये है आपका Tripura. Tripura की जो कैपिटल है वो है आपका अगरतला। यहां पर आप देख पा रहे हो ये अगरतला जो बांग्लादेश का बॉर्डर है इसके साथ शेयर करता है। तो यहां पर जो Tripura है और जो मिजोरम है, इसी को लेकर पूरा मामला चल रहा है। यहीं पर जो bru community के लोग हैं वो इसी रीजन में रहते हैं। स्पेशली यहां पर जो आप देख रहे हो Tripura के अंदर ये पर्टिकुलर जगह है जिसका नाम है कंचनपुर। कंचनपुर में ही पूरा जो हिंसक घटनाएं हैं वो आपको देखने को मिलेगा। और स्पेशली आप देख पाओगे जो कंचनपुर है वो Tripura और मिजोरम के बीच की जो बाउंड्री, I am sure आप देख पा रहे हो, ये आपका मिजोरम राइट साइड में, लेफ्ट साइड में Tripura, ये काफी आसपास हैं। तो इसी को लेकर यहां पर resettlement की चर्चा चल रही है। जो कंचनपुर है वहां पर resettlement किया जा रहा है bru community का। आप यहां पर न्यूज में भी देख पाओगे, Bru settlement issue, heavy security deployed in North Tripura as protesters block national highway. तो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा पूरा bru community के बारे में, कहां से ये स्टार्ट हुआ पूरा मामला और इस समय क्या सिचुएशन है, resettlement की क्या चर्चा हो रही है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले जानते हैं दोस्तों, ये जो ट्राइब है bru tribe, ये है क्या बेसिकली। ध्यान रखिएगा आपके exam में bru की जगह पूछा जा सकता है reang, तो दोनों सेम ही है, bru या फिर reang community. ये बेसिकली इंडिजीनियस community है, ट्राइब है नॉर्थ ईस्ट रीजन में, और मेनली अगर आप देखोगे तो Tripura, मिजोरम और आसाम, इन तीन राज्यों में ये बसे हुए हैं। यहां पर मैं आपको दिखा देता हूं, ये आप देख रहे हो आसाम है यहां पर, तो ये वाला जो आसाम का पार्ट है, यहां पर जो Tripura का ये वाला पार्ट है और जो मिजोरम का ये वाला पार्ट है, यहीं पर ये अभी बसे हुए हैं, ध्यान रखिएगा इसके बारे में। तो यहां पर क्या हुआ है कि Tripura के अंदर इनको रिकॉग्नाइज किया जाता है as a PVTG, that is particularly vulnerable tribal group. मेरा आपके लिए क्वेश्चन है, क्या आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं कि पूरे देश भर में कितने पी, कितने ट्राइब को पीवीटीजी का दर्जा मिला हुआ है और सबसे ज्यादा पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप आपको कौन से राज्य में मिलेगा? इसका फाइंड आउट करिए क्वेश्चन आंसर जो है, और इसका कमेंट करिए, आप बताइए कौन सा करेक्ट है। और इसके अलावा यहां पर मैं आपको बता दूं कि पिछले दो दशक पहले मिजोरम के अंदर सबसे ज्यादा क्या था कि ये जो bru community है वो मिजोरम के अंदर काफी ज्यादा देखने को मिलती थी। तो यहां पर कई सारे वहां पर जो लोकल ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे कि आप नाम देख सकते हो यंग मिजो एसोसिएशन, इसके अलावा एमजेडपी, इसके अलावा और भी कई एथनिक सोशल ऑर्गेनाइजेशन है, उनकी अचानक से मांग बढ़ने लगी दो दशक पहले कि जो bru tribe है उनको इलेक्टोरल रोल से हटा देना चाहिए, वो लोग डिमांड करने लग गए। तो फाइनली जाकर 1997 के अक्टूबर महीने में काफी ज्यादा एथनिक क्लैशेस देखने को मिला, मतलब कि जो bru community है उनके ऊपर एक तरह से काफी हमला हुआ। और इसको लेकर आप राइट साइड के डायग्राम में देखिए, ये राइट साइड में आप देख रहे हो ये मिजोरम का ग्राफ है। तो इनमें जो तीन रीजन आप देख रहे हो डिस्ट्रिक्ट, that is Kolasib, यहां पर ममित और ये lunglei. तो यहां पर जो तीन डिस्ट्रिक्ट में bru community रहती थी, ट्राइब रहती थी, वो यहां से चलकर चले गए Tripura के अंदर। ये जो कंचनपुरन एरिया, कंचनपुर एरिया है, आपको मैंने अभी जस्ट मैप में दिखाया था, तो जस्ट बॉर्डर के पास ही है, तो ये यहां पर आकर सेटल हो गए। तो ये बेसिकली करीब बताया जा रहा है नंबर 37,000 bru जो ट्राइब है वो आपकी Tripura के अंदर कंचनपुर में चली गई। तो आगे चलते चलते क्या हुआ कि वापस से करीब 5000 जो bru tribe है वो वापस तो आ गई, लेकिन अभी भी करीब 32,000 जो लोग हैं bru community के वो आपके यहां पर रिलीफ कैंप में रहते हैं। तो इतने साल हो गए इनको रिलीफ कैंप में रहते हुए, यहां पर सरकार के द्वारा, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा लगातार कोशिश की जा रही थी कि किसी प्रकार से उनको परमानेंट सेटलमेंट किया जाए। तो इसी को लेकर आप देखते हैं यहां पर क्या हुआ है। तो जो Tripura का कंचनपुर है वहां पर काफी ज्यादा टेंस माहौल हो गया, काफी प्रोटेस्ट देखने को मिला। क्यों? क्योंकि resettlement की चर्चा हो रही है कंचनपुर में, और इसको लेकर एक व्यक्ति की मृत्यु हुई है, करीब तेईस से ज्यादा लोग इंजर्ड हुए हैं। इनफैक्ट ये भी न्यूज खबर आ रही थी कि एक जो फायर फाइटर हैं उनकी भी यहां पर मृत्यु हो गई है। तो ये प्रोटेस्ट क्यों हो रहा है नॉर्थ Tripura के अंदर? तो बत, मैं जैसा कि मैंने आपको बताया था तेईस साल पहले ये जो एथनिक क्लैशेस देखे गए थे तो उन्हीं को लेकर यहां पर सेटलमेंट की चर्चा है। अब क्या हुआ था कि जनवरी, इसी साल जनवरी में एक एग्रीमेंट हुआ। एग्रीमेंट क्या हुआ कि बत्तीस हजार bru community के जो लोग हैं, ट्राइब हैं, उनको परमानेंटली सेटल कर दिया जाएगा। ये जो मैंने आपको एरिया बताया कंचनपुर के पूरे आसपास के एरिया में, तो यहां पर यह एग्रीमेंट हो गया जनवरी के महीने में इसी साल। आगे क्या होता है आप देख पा रहे हो कि जो लोग रह रहे हैं Tripura के अंदर, अब उनको दिक्कत होने लगी। जो Tripura के अंदर बंगाली पीपल हैं, मिजो पीपल हैं, वो एक तरह से क्लेम करने लग गए कि अगर उनको वहां पर सेटलमेंट कर दिया जाएगा तो एक तरह से जो पूरा डेमोग्राफिक इंबैलेंस है उस पूरे रीजन में आ जाएगा, और वो इससे खुश नहीं थे। इसी को लेकर Tripura के अंदर जो मिजो कन्वेंशन है, एक प्लेटफॉर्म बनाया उन्होंने लोकल एथनिक ऑर्गेनाइजेशन के साथ मिलकर, जिसका नाम है joint movement committee. आपके exam में आ सकता है कि recently joint movement committee news में था, ये कौन से राज्य से बिलोंग करता है, तो ध्यान रखिएगा Tripura के अंदर ये आपका joint movement committee बनाया गया और उन्होंने ये चीज कहा है कि हम 1500 से ज्यादा जो bru फैमिलीज हैं उनको हम कंचनपुर में अलाउ नहीं करेंगे। अभी के लिए यहां पर सरकार ये कह रही है कि हम आ, सरकार क्या मतलब ऐसा माना जा रहा है कि 5000 फैमिलीज को सेटल करना है, लेकिन ये कह रहे हैं कि 1500 से ज्यादा अलाउड नहीं होना चाहिए। तो यहां पर ये प्रोटेस्ट किस बात के लिए कर रहे हैं? अब यहां पर अगर आप देखोगे ये जो joint movement committee है उनके कन्वीनर हैं सुशांत बरुआ, उनका यह कहना है कि हमें एंसेस्ट्रल लैंड बचाना है, लेकिन सरकार यहां पर जो लोकल एडमिनिस्ट्रेशन है वो कह रही है, उन्होंने पहले 1500 फैमिलीज की इजाजत दिया था और प्रॉमिस किया था कि 1500 फैमिली से ज्यादा अलाउ नहीं करेंगे, लेकिन अब वो 5000 माइग्रेंट फैमिलीज को सेटल करने की बात कर रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ सरकार क्या क्या कहना है, सरकार का अगर हम देखें तो जो एसडीएम है कंचनपुर के अंदर चांदनी चंद्रन जी, उनका यह कहना है कि अभी 5000 माइग्रेंट फैमिलीज को लेकर कोई भी चर्चा नहीं है, ये जो नंबर है ये अभी ऐसे ही चल रहा है, अभी भी बात चर्चा प्रोग्रेस में है, अभी हम कोई भी नंबर पर फाइनल नहीं हुआ है, तो ये गलत है ऐसा एसडीएम का कहना है वहां पर कंचनपुर में। लेकिन ये पूरा प्रोटेस्ट देख, देखिए दोस्तों क्यों होता है, क्योंकि एक लेटर सामने आया 28 अक्टूबर का एक लेटर है जो कि नॉर्थ त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के द्वारा यहां पर लिखा गया था और उसमें यह बताया गया कि bru सेटलमेंट जो होना है उसके लिए पूरा खर्चा करीब 137 करोड़ के आसपास आएगा और इसका जो नंबर ब्रेकअप किया गया तब पता चला कि 5000 bru फैमिलीज को सेटल किया जाएगा। इसी को लेकर यहां पर अचानक से हिंसा देखने को मिल रही है, क्योंकि इनका कहना है कि 1500 फैमिलीज ही हम अलाउ करेंगे कंचनपुर में, लेकिन यहां पर 5000 फैमिलीज की लगातार चर्चा आ रही है, इसीलिए यहां पर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं। अब यहां पर एक सवाल आ सकता है कि यहां पर जो एग्रीमेंट बनाया गया एक तरह से उसका क्या नाम है? तो देखिए सबसे पहले क्या हुआ, 2018 में एक एग्रीमेंट हुआ था जिसका नाम है फोर कॉर्नर एग्रीमेंट। आपको इसका नाम पता होना चाहिए, एग्जाम में आ सकता है। ये एग्रीमेंट किस चीज से रिलेटेड है, तो जो bru community को सेटलमेंट करना है, resettlement, उनसे रिलेटेड ये एग्रीमेंट है। अब इस एग्रीमेंट के अंदर ये हुआ कि सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक स्पेशल डेवलपमेंट प्रोजेक्ट अनाउंस किया जिसका फंड था करीब 600 करोड़ का। इसके थ्रू यहां पर क्या किया जाएगा कि जो भी bru community की फैमिली सेटल की जाएगी उनको यहां पर 0.03 एकड़ का लैंड दिया जाएगा घर बनाने के लिए। घर बनाने का जो खर्चा आएगा उसके लिए करीब 1.5 लाख रुपए सेंट्रल गवर्नमेंट यहां पर दिया जाएगा। इसके अलावा वन टाइम कैश बेनिफिट भी दिया जाएगा हर एक फैमिली को करीब 4 लाख का। जी हां, और इसके अलावा जब से वो सेटल हो जाएंगे अगले 2 साल तक उनको हर महीना 5000 रुपए और फ्री राशन दिया जाएगा हर अगले 2 साल के लिए। तो ये आपका पूरा प्लान बनाया गया है bru सेटलमेंट के लिए, ताकि Tripura के अंदर वो परमानेंटली सेटल हो सकें, क्योंकि अभी वो रिलीफ कैंप में रह रहे हैं। तो I hope दोस्तों ये जो पूरा वीडियो था, यहां पर जो प्रोटेस्ट हो रहा है किस लिए हो रहा है, bru community के लोग कौन है, ट्राइब्स कौन है, इन सब के बारे में मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले मैं आपके लिए दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। सबसे पहला क्वेश्चन है, आपको बताना है कि नॉर्थ ईस्ट में आपने देखा कई सारे राज्य हैं, उनमें से कौन से स्टेट में आपको शेड्यूल्ड कास्ट पॉपुलेशन नहीं मिलेगा कौन से राज्य में। और यहां पर सेकंड क्वेश्चन आपको बताना है कि जो ट्राइब्स हैं क्या वो सही से मैच हुए हैं कि नहीं हर एक राज्य का। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर है मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही दोनों क्वेश्चन का, अगर आप वहां पर नहीं हो तो टेलीग्राम से भी आप ले सकते हो, एक्सप्लेनेशन भी यहां पर मैं डाल देता हूं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, StudyIQ ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you.